सुना आपने कितनी बढ़िया खस्ता और करारी सी Crispy Bhakarwadi बन के रेडी हुई है। और आप देख सकते हैं मसाला हर बाकरवडी में भर भर के रखा हुआ है। अगर ऐसी ही बाकरवडी आप बनाना चाहते हैं तो मेरी रेसिपी को शुरू से आखिर तक आपको फॉलो करना पड़ेगा। बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखिए और देखिए तोड़ के दिखाती हूँ कितना अच्छा टेक्सचर है, मुंह में घुल जाएगी डालते ही। ऐसी बाकरवडी बनाने के लिए आपको मेरे टिप्स एंड ट्रिक्स ध्यान से देखने पड़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके लिए मोटे तले की कढ़ाई ले ली है और उसमें डाल दिया है दो चम्मच सौंफ और उसके बाद डाल दिया है दो से तीन चम्मच साबुत धनिया के दाने। बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। एक चम्मच जीरा डाल के अब मीडियम फ्लेम पे हमें मसालों को रोस्ट करना है। रोस्ट तब तक करेंगे जब तक थोड़ी सी मीठी सी खुशबू भीनी भीनी से आने लग जाए और थोड़ा सा मॉइस्चर मसालों का निकल जाए। बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करेंगे। मीडियम फ्लेम पे मैंने अभी गैस को रखा हुआ है। इसके बाद डालेंगे ग्रेटेड कोकोनट। अगर आपके पास नहीं है तो आप गीला नारियल ले लीजिए, सूखा नारियल ले लीजिए, वो भी नहीं है तो नारियल का बुरादा यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा अरत परत करना है और जैसे ही थोड़े से ये देखिए, जैसे ही ये नारियल क्रिस्पी सा हो जाएगा ना, बस अब इस टाइम पे मैंने गैस ऑफ कर दी है। ऑफ करने के बाद एक मिनट के बाद मैंने डाल दिया है लाल मिर्च एक चम्मच, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद पूरी तरह से ठंडा करेंगे इसको। ठंडा करके इस मिक्सचर को मैंने प्लेट में निकाल लिया है और पूरी तरह से ठंडा हो गया है। अब तीन बड़े चम्मच मैंने इसमें चीनी डाल दी है। आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप ज़्यादा कम अपने हिसाब से कर सकते हैं। उसके बाद स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। अब इसके बाद मैंने तिल डाल दिए भुने हुए। मैंने मसाले में इसलिए नहीं डाले थे क्योंकि भुने हुए रखे थे। अगर भुने हुए नहीं है तो आप मसाले में भी इसको रोस्ट कर सकते हैं साथ में। अब इसको अच्छे से मिक्स करके कुछ नहीं करना है, ग्राइंडर में हमें इसे ग्राइंड कर लेना है। इसलिए मैंने डेसिकेटेड कोकोनट का इस्तेमाल नहीं किया क्योंकि वैसे भी हमें इसे ग्राइंड करना है तो सब कुछ एक बुरादे की तरह हो जाएगा। बहुत ही ज़्यादा हमें एकदम पेस्ट जैसा नहीं बनाना है, दरदरा सा बिल्कुल हमें पेस्ट बनाना है, इसका पाउडर बनाएंगे सॉरी। और इतना जो मसाला है ना हमारा, ये मसाला दो कटोरी मैदे के लिए पूरा पड़ गया है। अब आप क्वांटिटी अगर ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो मसाले की क्वांटिटी भी आप डबल कर दीजिए, कम या ज़्यादा आप मैदे के हिसाब से कर लीजिए। अब इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे हम। मिक्सचर हमारा अच्छे से ठंडा हो चुका था, याद रखिएगा, वरना ये गीला सा हो जाएगा। और इसके बाद कढ़ाई को अच्छे से साफ़ करके मैंने डाल दिया दो बड़े चम्मच यहाँ पे बेसन।
बेसन डालने से ना हमारी बाकरवड़ी का मसाला बिल्कुल भी बाहर नहीं जाएगा। लोगों की प्रॉब्लम होती है ना, वो कहते हैं कि हमारे ना बाकरवड़ी का मसाला बाहर निकल जाता है, ऑयल में पूरा निकल जाता है, बाकरवड़ी में सिर्फ मैदा मैदा रह जाता है। बस आप अगर ये ट्रिक इस्तेमाल करेंगे ना, बिल्कुल भी आपका बाकरवड़ी का मसाला बाहर नहीं जाएगा। और उसमें डाल दिया है मैंने दो बड़े चम्मच तेल। आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको अच्छे से इसका कच्चापन हमें दूर करना है। मीडियम फ्लेम पे मैंने आंच रखी हुई है और इसको हम भूनते रहेंगे। अभी ये देखिए ड्राई ड्राई सा लग रहा है ना, भूनने के बाद जब बेसन रिलीज़ कर देगा ना ऑयल को, तब आप समझ जाइएगा कि आपका बेसन अच्छे से पक चुका है। देखिए यहाँ पे कलर भी चेंज हो चुका है। अब बेसन का कलर चेंज होने के बाद ना आप समझ जाइए कि धीरे धीरे ये पक रहा है। गैस की फ्लेम बिल्कुल ही यहाँ पे मीडियम से लो रखनी है। अगर हाई फ्लेम पे करेंगे तो बेसन जल जाएगा ना, फिर बिल्कुल टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो अब ये देखिए मैं आपको क्लोजली दिखाती हूँ, अगर आप कैमरे में देख पा रहे हैं तो पूरा तेल ना ऊपर से आ रहा है। अगर ऐसे जब बेसन में से तेल रिलीज़ हो जाए, हमारा बेसन अच्छे से भुन चुका है। अब जब ऐसे भुन जाएगा, इसके बाद हमने जो मसाला बना के रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इसे ना हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है, एक भी गड़ा नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बनाना है। तो इसे बहुत अच्छे से मैश करेंगे। तो मेरे पास एक लकड़ी का मैशर जैसे है, तो उससे मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप कटोरी, गिलास किसी का भी इस्तेमाल कर लीजिए। अच्छे से मैश करना है बस। देखिए अच्छे से मैश हो चुका है। अब इसके बाद हम क्या डालेंगे इसमें, तीन चम्मच इमली की चटनी। अगर आपके पास इमली की चटनी नहीं है तो इमली का पल्प थोड़ा सा निकालिए, उसमें उतना ही गुड़ डाल के और उसमें नमक और मिर्च डाल के अच्छे से पका लीजिए गैस पे। गाढ़ी कंसिस्टेंसी ऐसे आ जाएगी तो इमली की चटनी रेडी है। और ये देखिए हमारे पेस्ट की कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी हो गई है, मुट्ठी बन रही है, ऐसी ही होनी चाहिए, परफेक्ट कंसिस्टेंसी है इसकी। अब बस मैदा लेंगे हम दो कटोरी। इसके बाद डालेंगे एक बड़ा चम्मच अजवाइन, अच्छे से क्रश कर लेंगे ताकि अच्छी सी खुशबू आए इसकी। और इसके बाद डालेंगे मोयन, दो से तीन बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे मोयन लिया है। मोयन इतना होना चाहिए कि मैदे की ना जब हम मिक्स कर ले अच्छे से तो मुट्ठी सी बन जाए। मैं अभी आपको दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरह से मुट्ठी बननी चाहिए सूखे आटे में, तो हमारा मोयन बिल्कुल ठीक है। अब इसे गूँथ लेंगे। आटा गूँथते समय ना जैसे समोसे के लिए आटा तैयार करते हैं ना, वैसे टाइट टाइट बिल्कुल आटा हमें लगाना है। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह का टेक्सचर होना चाहिए इसका। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ टेक्सचर बाकी आटे का करते हैं ना, लेकिन इसका स्मूथ नहीं करना है, इस तरीके से इसका टेक्सचर होना चाहिए। बिल्कुल सख्त आटा गूंदना है हमें। और इसको ढक के रख देंगे चार से पाँच मिनट रेस्ट कराने के लिए। और ये देखिए चार से पाँच मिनट हो गए हैं, आटे ने हमारे रेस्ट कर लिया है। अब एक लोई निकाल के उसमें से ना इसको लंबा लंबा पतला पतला बेलेंगे। आप जितना अच्छे से पतला हो सकता है उतना बेलिए, बाकरवड़ी उतनी ही टेस्टी बनेगी।
अब ये देखिए, इतनी पतली हमें रोटी जैसे बेलनी है बड़ी बड़ी बेली है। इसके बाद क्या करेंगे, इसके ऊपर ना हमने जो मिक्सचर बना रखा है बाकरवड़ी का मसाला, इस पर अच्छे से स्प्रेड करेंगे। कोई देखिए तेल चटनी मैंने कुछ भी नहीं लगाया है यहाँ पे, सीधा मसाला इस पर अच्छे से फैला देंगे। पूरी तरीके से इवनली फैलाने के बाद हम इसे बेलन से अच्छे से बेल देंगे। और ये अच्छ-, यही ट्रिक के वजह से ना देखिए मसाला अच्छे से चिपक जाता है पूरे मैदे की रोटी पर और इसी वजह से ना बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलता है। देखिए कितने अच्छे से मसाला ना बेलन को चिपका है और ना ही बाहर निकल रहा है, इतने अच्छे से पूरा इवन हो चुका है, अच्छे से चिपक चुका है। अब सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप इसमें यही होती है कि बहुत लोग ना बाकरवड़ी का रोल बनाते हुए बस रोल बनाते जाते हैं और वो रोल बन जाता है लूज़, बीच में हो जाती है गैप। इस वजह से क्या होता है ना, जब हम उसको ऑयल में डालते हैं तो वो पूरी बिखर जाती है। तो ये बिल्कुल भी इसे बिल्कुल टाइट टाइट देखिए मैं कैसे खींच खींच के ना बिल्कुल टाइट टाइट इसे रोल कर रही हूँ। आपको आखिर तक बिल्कुल ऐसे ही टाइट टाइट रोल करना है। और आखिर में हमें क्या करना है, थोड़ा सा किनारा छोड़ के थोड़ा सा पानी लगा के अब इस किनारे को अच्छे से चिपका देना है। इससे क्या होगा, बाकरवड़ी हमारी सील हो जाएगी और बिल्कुल भी नहीं खुलेगी। अब इसको अच्छे से चिपका देने के बाद दोनों तरीकों से, दोनों तरफ से देखिए कितने अच्छे से मैंने अच्छे से चिपका दिया है, बिल्कुल अब ये नहीं निकलेगा। इसको जेंटली हाथों से हमें रोल करते हुए थोड़ा सा लंबा खींचते रहना है, हल्के हाथों से खींचिएगा वरना रोल टूट जाएगा हमारा। तो अच्छे से इसे लंबा करते जाएंगे हम और थोड़ा बीच बीच में से प्रेस करते जाइएगा अगर आपको लगता है गैप है। दोनों साइड का मुंह देखिए मैंने इस तरीके से बंद कर दिया है इसका और अच्छे से थोड़ा और लंबा कर देंगे इसको। अब इसे देखिए बाकरवड़ी के बिल्कुल आधे इंच या एक इंच जैसे आपको मोटाई चाहिए उस हिसाब से हम बाकरवड़ी कट कर लेंगे। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कैसे एक एक लेयर निकली हुई है और कितने अच्छे से बाकरवड़ी में मसाला अच्छे से कोट हो चुका है, कितने अच्छे से हो चुकी है हमारी बाकरवड़ी तैयार। और इसी तरीके से हम बाकी की सारी बाकरवड़ी कट कर ली है हमने। ये देखिए प्लेट में रख दी है निकाल के। अब इसे फ्राई करते वक्त ना एक चीज़ याद रखिए, मोटे तलाई की कढ़ाई ली है हमने अच्छे से और उसे ना मीडियम हीट पे बस गर्म किया है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं किया है। और बाकरवड़ी डालने के बाद ना दो से तीन मिनट बिल्कुल छेड़ना नहीं है उसे। अगर आप बीच में छेड़ देंगे ना तो वो खुल जाएगी या उसका मसाला पूरा निकल जाएगा। तो जैसे थोड़ा टाइट हो जाएगी उसे हम निकालेंगे और मीडियम हीट पे तलेंगे ना तो उस पर कोई बबल्स नहीं आएंगे बाकरवड़ी पे, एक भी बाकरवड़ी पे आपको बबल्स नहीं दिखेगा, आप देख लीजिए। बिल्कुल स्मूथ बाकरवड़ी बन के रेडी होगी। और देखिए कितने अच्छे से मसाला अभी भी रखा हुआ है और इतनी बढ़िया बाकरवड़ी हमारी रेडी हुई है। अब इसे छान लेंगे हम और प्लेट में निकाल लेंगे।
साउंड सुन के तो आपको पता लग ही गया होगा कि हमारी बाकरवड़ी कितनी क्रिस्पी रेडी हुई है। जो मैंने टिप्स और ट्रिक्स आपको बताए हैं, अगर उसी तरीके से आप बाकरवड़ी बनाएंगे ना, बिल्कुल perfect bhakarwadi बन के रेडी होगी और बहुत ही मज़ेदार बन के रेडी होती है। देखिए आपको मैं तोड़ के दिखाती हूँ, इतने आसानी से टूट गई है और मुंह में बिल्कुल घुल जाएगी। आप एक बार ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिए और ट्राई करने के बाद मुझे बताइए आपको ये रेसिपी अगर अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है, प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। और वीडियो यहाँ तक पूरी देखने के लिए आप सभी का बहुत धन्यवाद।